हैं। ए लेटर टू गॉड, भगवान को पत्र। इस कहानी का जो मेन कैरेक्टर है, मेन पात्र है, वो है लेंचो। स्टोरी को पूरा सुनने के बाद अगर आपके आसपास कोई लेंचो नाम का कोई लेंचो के जैसा कोई कैरेक्टर हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना। जो लेंचो है वो एक परिश्रमी किसान, एक मेहनती किसान है। लेंचो एक किसान था, उसका घर ऊंचाई पर यानी एक पहाड़ी के शिखर पर था। जहाँ उसका घर था वहाँ पर कोई रहता नहीं था। घर ऊंचाई पर होने के कारण लेंचो अपने अनाज यानी मक्के के खेतों को देख सकता था, जिनमें फूल भी आ गए थे। लेंचो को उम्मीद थी कि इस बार उसकी खेती बहुत अच्छी होगी, लेकिन लेंचो की फ़सल को तो ज़रूरत थी एक अच्छी बारिश की। लेंचो आसमान की तरफ़ देखकर सोच रहा होता है और बोलता है कि मुझे लगता है कि अब बहुत अच्छी बारिश होने वाली है। तभी लेंचो की पत्नी जो खाना तैयार कर रही थी, उसने जवाब में कहा, हाँ, अगर भगवान ने चाहा और भगवान की दया होगी तो अच्छी बारिश ज़रूर होगी और हमें अच्छी फ़सल मिलेगी। लेंचो का बड़ा बेटा भी उसी की तरह बहुत परिश्रमी था, बहुत मेहनती था और वह काम में अपने पिता का हाथ बटाया करता था। और लेंचो के छोटे छोटे बच्चे भी थे जो खेल रहे थे, जैसे अक्सर छोटे बच्चे खेलते हैं। लेंचो कहता है कि ये जो बारिश होगी बहुत फ़ायदेमंद होगी, बहुत ही बेनिफिशियल होगी, एक तरीके से पैसोस की बारिश होगी in the form of rainfall. शाम का समय था, खाने का वक्त था, जैसा लेंचो ने आशा की थी, जैसा लेंचो ने सोचा था, वैसे ही आसमान में बड़ी बड़ी बूंदें गिरना शुरू हो गई। यह देखकर लेंचो खुश था और बारिश की बूंदें उसे पैसोस के कॉइन की तरह लग रही थी। लेकिन तभी अचानक तेज हवा चलने लगी, जिससे लेंचो को चिंता होने लगी, क्योंकि तेज हवा से जो फ़सल थी वह भी तेज लहराने लग जाती है, यानी कि तेज हवा चलने से जो फ़सल है वो लहराने लग गई और तेज हवा के साथ साथ अचानक ओले पड़ना भी शुरू हो गए। लेंचो बहुत परेशान हो जाता है। वह कहता है, आई होप कि ज़्यादा देर तक ये ओलों की बारिश ना पड़े, ये बंद हो जाए, क्योंकि ये उसकी मक्का की फ़सल के लिए, उसकी कॉर्नफील्ड के लिए अच्छा नहीं है। जहाँ एक तरफ़ लेंचो गहरी चिंता में, परेशानी में आ जाता है, वहीं दूसरी तरफ़ उसके बच्चे ओलों को इकट्ठा करने लगे, क्योंकि ओले उनको एम्यूजिंग, मनोरंजक लग रहे थे। बच्चे तो भाई बच्चे हैं, फन ढूंढ ही लेते हैं। ओले पड़ने पर लेंचो दुखी होने लगा। मन ही मन लेंचो ने सोचा कि शायद थोड़ी देर में ओले पड़ना बंद हो जाएँगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, ओले पड़ने बंद नहीं हुए।
इतने ओले पड़े कि पूरा पहाड़ी इलाका सफ़ेद चादर से ढक गया, हर तरफ सफ़ेद ही सफ़ेद नजर आ रहा था। जब ओले पड़ना बंद हो गए तो लेंचो ने खेत में जाकर देखा और अपने लड़के से कहा कि अगर टिड्डियाँ भी लग गई होती तब भी हमारी फसल कुछ तो बच ही जाती, मगर इन ओलों ने कुछ भी नहीं छोड़ा। इस वर्ष हमें मकई की फसल नहीं मिलेगी क्योंकि ओलों की मार से फसल के फूल टूट कर गिर गए। लेंचो की पूरी फसल बर्बाद हो गई। लेंचो अपने परिवार के बारे में सोचकर बहुत दुखी व चिंतित था क्योंकि उसको इस बार फसल से बहुत उम्मीद थी और यह उसका एकमात्र सहारा भी था। वह रात लेंचो के लिए बहुत दुख भरी रात थी। फिर दुखी मन से लेंचो कहता है कि हमारी सारी मेहनत बेकार हो गई, हमारी सारी फसल बेकार हो गई, इस वर्ष हम भूखे रह जाएँगे, हमारी मदद कौन करेगा, कोई नहीं है जो हमारी हेल्प कर सके। इतना सोच ही रहा था कि तभी लेंचो मियाँ को जगी निराशा में आशा। देखते हैं क्या है वो आशा, क्या थी वो आशा। उसके बाद लेंचो को एक आस, एक होप जगी कि अब भगवान ही उसकी मदद करेंगे, यानी भगवान ही है जो उसकी सहायता करेंगे। वह कहता है कि कोई व्यक्ति भूख से नहीं मरता, भगवान सबको देखते हैं। अगर किसी को कोई समस्या होती है और भगवान उसको जान जाते हैं तो उसकी सहायता करते हैं। लेंचो बहुत मेहनती था और उसको लिखना भी आता था, इसीलिए उसने भगवान को पत्र लिखने का सोचा। अगले रविवार दिन निकलते ही लेंचो ने भगवान के लिए पत्र लिखना शुरू कर दिया। लेंचो ने पत्र में लिखा, भगवान मेरी सहायता करो, अगर तुम मेरी सहायता नहीं करोगे तो मैं और मेरा परिवार इस साल भूखे रह जाएँगे। मुझे हंड्रेड पैसों की ज़रूरत है जिससे दोबारा फसल बो सकूँ और फसल आने तक मैं परिवार सहित जीवन जी सकूँ। और लेंचो ने पत्र के ऊपर लिखा, भगवान के लिए पत्र। पत्र लिखकर फिर वह शहर गया। पोस्ट ऑफिस में पहुंचकर पत्र पर स्टाम्प लगाया और पत्र पोस्ट बॉक्स में डाल देता है। यहाँ से शुरू होता है story a letter to God का प्रमुख पड़ाव। लेंचो लेटर पोस्ट ऑफिस के पोस्ट बॉक्स में डाल देता है। पोस्टमैन वह लेटर देखता है और हँसते हुए बड़े अधिकारी के पास गया। अधिकारी को वह पत्र दिखाया कि इस पत्र पर एड्रेस की जगह भगवान का नाम लिखा है और कहा, ऐसा एड्रेस मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखा। पोस्टमास्टर, जो कि एक मोटा और काफी फ्रेंडली दोस्ताना था, वह भी हंसने लगा। लेकिन अचानक एकाएक वह गंभीर हो गया और बोला, भगवान पर इतना विश्वास?
उस पोस्टमास्टर को आश्चर्य हुआ कि किसी व्यक्ति को भगवान पर इतना विश्वास, इतनी आशा कैसे कि उसने भगवान को पत्र लिखना भी शुरू कर दिया। पोस्टमास्टर नहीं चाहता था कि पत्र लिखने वाले व्यक्ति का विश्वास टूटे, इसलिए उस पोस्टमास्टर ने एक आइडिया, एक तरकीब निकाली, क्यों ना पत्र लिखने वाले व्यक्ति को उसके पत्र का जवाब दिया जाए। इसलिए उसने पूरा पत्र खोलकर पढ़ा और उसने जाना कि पत्र लिखने वाले व्यक्ति यानी लेंचो को भगवान की दया से ज़्यादा भगवान से मिलने वाली सहायता की आशा थी। तब पोस्टमास्टर ने सभी कर्मचारियों से बातचीत की और सभी से कुछ पैसों की मांग की। सभी ने अपनी सैलरी का कुछ हिस्सा दिया, सभी ने थोड़े थोड़े रुपए दिए, लेकिन सौ रुपये यानी हंड्रेड पैसोज इकट्ठा पूरे नहीं हो पाए। और ये इतना आसान काम भी नहीं था, लेकिन तब भी सामूहिक रूप से हंड्रेड से कुछ कम, ऑलमोस्ट सेवेंटी पैसोज इकट्ठा करके लिफाफे में डालकर लेंचो का पता लिख दिया। इतना ही नहीं, पोस्टमास्टर ने ही उस पत्र पर जी ओ डी गॉड का साइन भी किया। Next day Lencho post office जल्दी पहुँच गया और उसने पूछा कि उसके लिए कोई पत्र आया है क्या? पोस्टमास्टर वहीं मौजूद था और उसने ही लेंचो को पत्र दिया। लेंचो ने पत्र पाया और पोस्ट ऑफिस से बाहर निकला। पोस्टमास्टर लेंचो को ही देख रहा था। लेंचो उन रुपयों को, उन पैसों को देखकर बहुत खुश हुआ, लेकिन जब उसने उन पैसों को गिना तो उनमें से कुछ पैसों कम थे जितने उसने मांगे थे। उनमें से कुछ पैसों कम पाकर लेंचो ने सोचा, भगवान तो यह गलती नहीं कर सकते, भगवान ने तो पूरे रुपए भेजे होंगे। गुस्से में लेंचो पोस्ट ऑफिस की विंडो में जाता है, पेपर इंक लेता है और वह मेज पर ही पत्र लिखना शुरू कर देता है। उसके चेहरे पर गुस्सा साफ प्रतीत हो रहा था। उसने पत्र लिखा, स्टैंप लगाया और पोस्ट बॉक्स में डाल दिया। लेंचो के जाने के बाद जब लेंचो के पत्र को पोस्टमास्टर ने पढ़ा तो उसे घोर आश्चर्य हुआ। पोस्टमास्टर के साथ तो भाई वही वाली बात हो गई, नेकी कर और दरिया में डाल। लेंचो ने पत्र में लिखा था, भगवान मैंने आपसे जो पैसोज मांगे थे उनमें से मुझे ओनली सेवेंटी पैसोज ही मिले हैं, बाकी बचे हुए पैसोज मुझे भेज दीजिए क्योंकि मुझे उन पैसोज की बहुत ज़रूरत है। भगवान इस बार आप मुझे बचे हुए पैसोज डाक से मत भेजिएगा क्योंकि यहाँ पोस्ट ऑफिस के सभी कर्मचारी बदमाशों का गुट है। बताइए भाई, जिसने हेल्प करी, जिन्होंने हेल्प करी, उन्हें ही बदमाश बना दिया। खैर, यह कहानी यहीं खत्म होती है। इस कहानी में किसान का भगवान पर विश्वास दर्शाया व दिखाया गया था। वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स पर कमेंट जरूर।